हेलो डियर स्टूडेंट्स, तो कैसे हैं आप सब? बढ़िया होंगे। उम्मीद करते हैं कि आप और आपका परिवार पूरी तरीके से स्वस्थ होगा और आप उनका ध्यान रख रहे होंगे, क्योंकि बड़ों का ध्यान रखना हमारी ज़रूरतें हैं, हमारी और सफलताओं का जो श्रेय है वो उन्हीं जड़ों से आता है। तो हमको जड़ को सिंचित करना होगा, यानी हमारे जो माता पिता दादा दादी हैं उनका आप सेवा करते रहेंगे, ठीक। तो चलते हैं भैया, सेवा करते रहना। आज हम लोग सेल बायोलॉजी का ये स्पेशली कह सकते हो कि हम लोग तीसरा लेक्चर डील करने जा रहे हैं। हमने इसके पहले सेल को पढ़ा चुका है, सेल के क्या होते हैं प्रोकैरियोटिक सेल्स, उसका एक हमने एक घंटे क्लास दे दिया था, और क्या होते हैं यूकैरियोटिक सेल्स, हमने उसके एक घंटे क्लास दे दिया था, ठीक। अब उसके बाद यहाँ पे उसके बाद हमारा पहला पार्ट आता है सेल मेम्ब्रेन। हमको सेल मेम्ब्रेन डील करना है और सेल मेम्ब्रेन के मॉडल को देखना है एंड सेल मेम्ब्रेन को फंक्शंस को देखने हैं और सेल मेम्ब्रेन के सिग्निफिकेंस को देखने हैं हमारे बॉडी के स्ट्रक्चर्स के बेसिस पे। तो आज हमारा पहला पार्ट होगा, यानी हम डील करेंगे यहाँ पे सेल मेम्ब्रेन के बारे में, यानी Plasma Membrane के बारे में कि आखिरकार क्या होता है Plasma Membrane, कैसे हिस्ट्री है, क्या इंट्रोडक्शन में जानते हैं और कुछ मॉडल भी देख लेंगे। यदि 40 मिनट का क्लास हम अरेंज करेंगे, 40 मिनट के अंदर जितने मॉडल हो सकते हैं उन मॉडल को देखा जाएगा। वो सिंगर निकोलसन मॉडल हो, डेनियल मॉडल हो, या फिर हमारे पास एसिमेट्रिकल और मॉलिक्यूलर मॉडल हो, या फिर सिमेट्रिकल मॉलिक्यूलर मॉडल हो, सबको डील किया जाएगा। लेकिन 40 मिनट के अंदर यदि टाइम ज़्यादा होता है तो हम लोग नेक्स्ट टॉपिक में उसको देख लेंगे। चलते हैं अपने टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं। यहाँ पे हमारे ऐप के बारे में अधिक से अधिक स्टूडेंट को बताइए, आप अधिक से अधिक स्टूडेंट्स को हमारे साथ जोड़िए, क्योंकि वीएनआर फैमिली जितनी बड़ी होती है उनसे उतना बढ़िया इनकम जनरेट होता है। अब जब इनकम जनरेट होता है हमारी टीम को, तो हमारी टीम एक नेक्स्ट लेवल पे काम करती है। हम लोग आपके इनकम से डिस्टेंस लर्निंग स्टार्ट करने जा रहे हैं। यदि आप हमारे शुरुआती दिनों में जुड़ रहे हैं तो आपको आपके फर्स्ट ईयर थर्ड ईयर जाते जाते एमएससी जाते जाते हमारे डिस्टेंस लर्निंग प्रोग्राम आ जाएगा। आप ऑलमोस्ट आपको फ्री वीडियो लेक्चर दिए जाएँगे एंड जो बुक कास्ट होता है, केवल हम लोग बुक कास्ट देखेंगे, यानी टू टी मतलब टू टीचर मैकेनिज्म हम यहाँ पे नहीं लगा सकते, वन टीचर बुक मैकेनिज्म लगा सकते हैं, यानी मेरी बुक और मेरी वीडियो आपकी सफलताएँ इसी पे सम्मिलित हो जाएँगी, यानी इसी पे आधारित हो जाएँगी। आप सफल हो जाओगे मेरे लेक्चर क्लासेस और मेरे बुक के वजह से, या कह सकते हो मैं उनको जब प्रोवाइड करूंगा आपके साथ तब, यानी हम और आप एक दूसरे के साथ मिलने के सही तरीके से अपने जूलॉजी को आगे बढ़ा सकते हैं, अपने बॉटनी को आगे बढ़ा सकते हैं, ताकि हम लोग भी थोड़ा उभर के आ सके। क्योंकि हिंदी मीडियम मतलब जो हमारे कह सकते हो कि और तैयारी करने वाले लोग हैं, एसएसटी है, बाकी चीज़ें हैं, जीएस है, करंट अफेयर, उनके लिए तो सब लोग काम करते हैं, लेकिन हमारे जूलॉजी बॉटनी के लिए बहुत कम चैनल्स हैं। तो जो भी चैनल्स हैं उनको प्यार दीजिए। सारे टीचर्स काफ़ी मेहनत करते हैं जो आपको साइंस पढ़ा रहे हैं इस सेक्टर में आके।
अब यहाँ पे बढ़ते हैं अपने पॉइंट की तरफ। हमारा पहला पॉइंट आप देख पा रहे होंगे, यहाँ पे कहता है इंट्रोडक्शन, यानी हम लोग सेल मेम्ब्रेन का इंट्रोडक्शन सेक्शन देखेंगे कि आखिरकार इंट्रोडक्शन वाले पॉइंट्स में हमको क्या मिलेगा। इंट्रोडक्शन वाले पॉइंट्स में ये देखना है स्टूडेंट्स कि हमारे जितने भी सेल्स होते हैं, चाहे यूकैरियोटिक्स हो चाहे प्रोकैरियोटिक्स हो, यहाँ पे क्या डील किया जाएगा। यहाँ पे हम बेसिक चीजों को देखेंगे। कहता है कि एवरी सेल प्रोकैरियोटिक और eukaryotic is surrounded by a thin layer. मतलब हमारे पास जो प्रत्येक सेल होते हैं, चाहे वो यूकैरियोटिक्स हो चाहे प्रोकैरियोटिक्स हो, उसकी बाउंड्री में, मतलब उसके चारों तरफ घिरा होता है एक थिन लेयर से। इसी थिन लेयर को, ठीक, ये जो थिन लेयर होता है ये आउटर मोस्ट यानी बाहर पाया जाता है, बाउंड्री, ठीक, बाउंड्री के रूप में पाया जाएगा। कॉल्ड, इसको बोला जाता है, इसको बोलते हैं plasma membrane, cell membrane and plasma lemma. कि हमारा कोई भी सेल होगा, चाहे यूकैरियोटिक सेल्स हो चाहे प्रोकैरियोटिक सेल्स हो, ठीक, उनके चारों तरफ एक बाउंड्री, यानी ऑलमोस्ट चारों तरफ एक बाउंड्री बनेगी। उस बाउंड्री को हम तीन नाम देते हैं, या फिर आप उसको प्लाज्मा लेमा बोल सकते हो, या फिर उसको आप प्लाज्मा मेम्ब्रेन बोल सकते हो, या फिर उसको सेल मेम्ब्रेन बोल सकते हो। यानी ये जो स्ट्रक्चर, जैसे आप ईंट की दीवार बनाओ, आप आ, किसी लकड़ी का दीवार बनाओ, बाहर की तरफ बाउंड्री करो, या फिर आप किसी पत्थर का दीवार बनाओ, वो होता दीवार ही है, होता बाउंड्री ही है, मतलब नाम केवल उसके अलग-अलग है, उसके बनावट, उसके सिग्निफिकेंस अलग-अलग है, ऐसे ये नाम यूज आते हैं। तो आप इन तीनों नामों को ध्यान रखिएगा। कभी आपसे पूछा जाए तो आपके मुख से ये नहीं आना चाहिए कि सर इसके बारे में मुझे कोई जानकारी नहीं है या फिर मैं इसके बारे में नहीं जानता। प्लाज्मा लेमा मैंने एक बार पूछ दिया कि स्टूडेंट से, कह रहा है सर मैंने व्हाट इज प्लाज्मा लेमा, तो कह रहा है कि सर इसके बारे में तो कभी आपने पढ़ाया नहीं, लेकिन मैंने पढ़ाया तो उसको बीच में बस वो दिमाग में नहीं आया कि प्लाज्मा लेमा, उसको सोचा कि सर अलग से कोई टॉपिक नहीं पढ़ाए हैं, ठीक, तो प्लाज्मा लेमा को यहाँ से निकल आएगा। अब बात करते हैं प्लाज्मा मेम्ब्रेन की स्ट्रक्चर्स के बेसिस पे कि जो प्लाज्मा लेमा या फिर प्लाज्मा मेम्ब्रेन होता है, जो इसकी स्ट्रक्चर्स होती है वो मॉलिक्यूलर अरेंजमेंट के साथ आती है। कैसे आती है? मॉलिक्यूलर अरेंजमेंट के साथ आती है। मतलब इनमें कह सकते हो कि प्लाज्मा लेमा के अंदर एक असतत कह सकते हो अनकंटिन्यूअस स्ट्रक्चर्स। कैसे? अनकंटिन्यूअस स्ट्रक्चर्स यानी एसिमेट्रिकल कंडीशंस होते हैं, ठीक, और इनके जो पूरे के पूरे स्ट्रक्चर्स होती है वो काफी कॉम्प्लिकेटेड होती है, और जो स्ट्रक्चर्स बनती है वो मॉलिक्यूलर बेसिस पे बनती है, इसलिए काफी ज्यादा कठिनाइयां आ जाती है। अब यहाँ पे बात करते हैं मेंटेनेंस के बेसिस पे कि आखिरकार भैया maintain the different of the internal environment, भैया अंदर वाली व्यवस्था of the cell from its external environment, controlling the entrance and exit of the molecules and ions। मतलब कहने का है भैया कि ये हमारा सेल हो गया, क्या हो गया? ये हमारा सेल हो गया, ये हो गया हमारा प्लाज्मा मेम्ब्रेन, क्या हो गया ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन, ये हो गया हमारा एक्सटर्नल, क्या हो गया भैया ये हो गया एक्सटर्नल, ये हो गया इंटरनल, इसको बोलेंगे एक्सटर्नल एनवायरनमेंट, इसको बोलेंगे इंटरनल एनवायरनमेंट। तो मतलब ये क्या करता है, ये कंट्रोल करेगा कि जो आयन एंड मॉलिक्यूल्स हैं वो बाहर कौन जाएगा और अंदर कौन आएगा, यानी इनसे बाहर जो जाएगा यानी एग्जिस्ट कैसे होगा और इनके अंदर इंटर कौन करेगा, यानी इंटर करने वाले मॉलिक्यूल्स और एग्जिस्ट करने वाले मॉलिक्यूल्स को ये जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन होते हैं वो कहीं ना कहीं कंट्रोल करते हैं। क्यों? कि जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन पाया जाता है वो सेमी परमिएबल होता है। आगे हम इसके फीचर्स में देखेंगे। ओके, तो यहां से ध्यान देना कि ये क्या करता है, ये स्पेशली यहां पे डिफरेंस क्लियर करता है कि कौन एनवायरनमेंट कैसा है, अंदर का एनवायरनमेंट अलग होगा, बाहर का एनवायरनमेंट अलग होता है। दोनों एनवायरनमेंट के आयन या मॉलिक्यूल्स जो होते हैं उसको ये अरेंज करता है और कंट्रोल करने, कंट्रोल और कोऑर्डिनेट करता है। ओके, अब बात करते हैं यहाँ पे हम लोग स्पेशली मेटाबॉलिकली हेल्पफुल की बात करें। ये चीज ध्यान देना होता है भैया कि जो हमारा सेल, यहाँ पे हमने देखा कि जो हमारा सेल है, ठीक, सेल में हमारे पास मेटाबॉलिक सबस्टांस का मतलब होता है, जैसे मेटाबॉलिक सबस्टांस में मेन फीचर्स क्या हैं हमारे पास, C six H twelve O six होना चाहिए, इसके साथ क्या आएगा, ऑक्सीजन आएगा। जब हमारे पास ग्लूकोज मॉलिक्यूल्स और ऑक्सीजन अंदर की ओर आते हैं तो इनसे बाहर क्या निकलता है, इनसे बाहर निकलता है कार्बन डाइऑक्साइड। मतलब ये जो हमारे हैं ये मेटाबॉलिक के यूजफुल प्रोडक्ट हैं और ये हमारे बाई प्रोडक्ट हैं। तो ये कह रहा है यहाँ की जो हमारा प्लाज्मा, ये जो मेम्ब्रेन पाया जाएगा ना, ये जो यहाँ पे पतला सा मेम्ब्रेन पाया जाएगा सेल के बाहर, ये मेम्ब्रेन क्या करता है, स्पेशली यहाँ पे वो चेकआउट करता है। क्या करता है, चेक the list. क्या करता है, यहाँ पे चेक करेगा कि कौन सा मॉलिक्यूल्स, कौन सा आयन या कौन सा सबस्टांस यूजफुल है, उसको अंदर की ओर लाया जाए, और कौन सा मॉलिक्यूल्स जो कैसा होगा, वो टॉक्सिक है, कैसा है, टॉक्सिक मेटाबॉलिक है या फिर बाई प्रोडक्ट के रूप में है, उनको कैसे बाहर निकाला जाए। तो इनको बाहर निकालना, कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर निकालना और ऑक्सीजन को अंदर लाना सेल के अंदर, ये पूरा जो काम होता है वो सेल मेम्ब्रेन के वजह से या प्लाज्मा मेम्ब्रेन के द्वारा कंट्रोल वो कोऑर्डिनेट किया जाता है। ये बातें गांठ बांध लेंगे, आपको याद होना चाहिए। आगे चलते हैं स्टूडेंट, अगले फीचर्स को देखें। यहाँ पे कह रहा है कि इनके जो फंक्शंस होते हैं, फंक्शंस के बेसिस पे देखा जाए तो ये सेमी परमिएबल होते हैं। कैसे होते हैं, सेमी परमिएबल, इसको हिंदी में कहते हैं अर्धपारगम्य होते हैं। मतलब ये सेलेक्टिव पर्पस पे काम करते हैं। देखो कहना ना, सेलेक्टिव, यहां से परमिएबल और मेम्ब्रेन, यानी जितने मॉलिक्यूल्स को सेलेक्ट किया जाएगा केवल वही मॉलिक्यूल्स अंदर जाएंगे, बाकी मॉलिक्यूल्स अंदर नहीं जाने वाले हैं। यानी कह सकते हो जैसे चाय की छन्नी होती है, जब हम चाय को छानते हैं तो ऊपर हमारा चाय के दाने उड़क अड़क जाते हैं, ठीक, अटक जाते हैं, और नीचे चाय छन जाती है। कहीं ना कहीं चाय जो है वो सेलेक्टिव मटेरियल को नीचे जाने दे रही है। वैसे ही हमारा जो सेल मेम्ब्रेन होता है वो भी सेलेक्टिव मेम्ब्रेन के जैसा काम कर, कर रहा होता है। यानी ऊपर जो मटेरियल पाया जा रहा है, यानी सर ऊपर से जो मटेरियल आ रहा है वो मटेरियल हमारे और सेल के मेटाबॉलिक एक्टिविटी के लिए रिस्पॉन्सिबल है, यूजफुल है तो अंदर जाएगा, यदि यूजफुल नहीं है तो अंदर नहीं जाएगा। अब बात करते हैं यहाँ पे अबाउट कितना, लगभग 80 या 70 से लेके 100 एंगस्ट्राम इनकी थिकनेस हो सकती है। यानी जो सेल मेम्ब्रेन पाया जाएगा इसकी जो मोटाई यहाँ पे देखने को मिलेगा, ये मोटाई आपको 70 से लेकर 100 एंगस्ट्राम हो सकती है। लेकिन ये जो मोटाई होती है वो किस पे डिफरेंट कवर होती है, यानी किस पे क्लियर होगी, किस पे डिपेंडेंट होती है, वो अलग अलग सेल के थिकनेस, मतलब उनकी जो सेल वॉल है या सॉरी सेल मेम्ब्रेन है, उन पे वो थिकनेस पे निर्भर करते हैं। आगे हम कुछ फीचर्स अभी देखेंगे, आपको पता चलेगा सबसे हाईएस्ट किसका मेम्ब्रेन पाया जाएगा। ओके, अब अगला क्या कह रहा है, कह रहा है कि जो प्लांट सेल का प्लाज्मा लेमा होता है, क्या प्लांट सेल में पाया जाना जो प्लाज्मा लेमा होता है उसके बाहर एक सेल वॉल होता है, लेकिन ह्यूमन सेल या फिर जो हमारे एनिमल सेल्स होते हैं, एनिमल सेल के बाहर ऐसा कोई स्ट्रक्चर्स नहीं मिलता। लेकिन हमारे जो प्लांट्स होते हैं, प्लांट्स के बाहर एक वॉल होता है, उस वॉल को हम लोग सेल वॉल कहते हैं। वो किसका बना होगा, वो सेलुलोज का बना होगा। जो सेलुलोज है वो पॉलीसेकेराइड है। कैसा है, एक पॉलीसेकेराइड स्ट्रक्चर है या कह सकते हो पॉलीसेकेराइड कंपाउंड सेलुलोज है, उससे वो बना रहेगा, ठीक, पॉलीमर के फॉर्म में। आगे बात करता है स्टूडेंट्स कि आगे देखते हैं कि important cell organelles compose by lipid, यानी कह सकते हो कि जितने भी इंपॉर्टेंट सेल ऑर्गेनेल्स होते हैं जो उनके सेल मेम्ब्रेन होते हैं, क्या जो सेल ऑर्गेनेल्स होते हैं, सब सेल होते हैं, सब सेल के जो मेम्ब्रेन होते हैं वो प्रोटीन और लिपिड के बने होते हैं। किसके बने होते हैं, प्रोटीन और लिपिड के बने होते हैं। ये लाइन आपको याद होनी चाहिए। अब आगे बढ़ते हैं तो ये सेल करता क्या है, यानी सेल के अंदर जो हमारा प्लाज्मा मेम्ब्रेन है उसका वर्क क्या है, इसके बारे में शॉर्टली देख लिया जाए तो कहता है attachment to the other cell to cell to cell communications, यानी जो एक सेल से दूसरे सेल तक सूचना जाएगा, आयंस जाएगा, ये कौन पहुंचाता है, हमारा जो सेल टू सेल कनेक्शन होता है ना, कैसा सेल टू सेल कनेक्शन होता है, उसी सेल टू सेल कनेक्शंस की वजह से ही हमारे मटेरियल एक पार्ट से दूसरी पार्ट तक जाते हैं, ठीक। और उसके साथ क्या होगा, हमारे जितने भी आयन पंप्स होते हैं, जैसे सोडियम पंप हुआ, क्या सोडियम आयन पंप हुआ, या फिर कैल्शियम पंप, कैल्शियम आयन्स हुए, या फिर क्लोरीन आयन हुए, या फिर पोटेशियम पंप आयन हुआ, इन पंप आयनों को ये सही तरीके से क्या करते हैं, ठीक, आयन पंप्स को ये कंट्रोलिंग करते हैं। और स्पेशली इंटरनल अंदर हमारे बॉडी के अंदर, ठीक, हमारे सेल के अंदर जितने भी हार्मोन्स होते हैं, क्या हार्मोन्स होते हैं, और हार्मोन्स के बीच होने वाले जो मैकेनिज्म्स हैं उसको भी कंट्रोल कोऑर्डिनेट करता है कौन, हमारा प्लाज्मा मेम्ब्रेन, ठीक। और उनसे होने वाले जितने भी मतलब हार्मोन्स हमारे सेल पे आया, जो भी मैसेज देगा यानी जो भी फंक्शंस करेगा, वहां से एक मैसेज रिसीव होता है और उन सूचनाओं को हमारे ब्रेन तक पहुंचाना, क्या उन सूचनाओं को हमारे ब्रेन तक पहुंचाने का जो काम होता है, उनमें जो लिंकेज होती है वो भी सेल मेम्ब्रेन का काम होता है। ऐसे नर्वस सिस्टम पहुंचाएगी, लेकिन जो रिसीविंग का काम करता है वो कहीं ना कहीं हमारा Plasma Membrane ही करता है। ठीक, यहाँ पे एक्टिविटीज की बात करें, हमारे जितने भी फिजिकल, क्या हमारे जितने भी फिजिकल रिस्पॉन्स होते हैं सेल के, ठीक, और जो हमारी बॉडी एक्टिव कंडीशंस में रिस्पॉन्स करती है, उनको सही तरीके से पढ़ने का, उनको जानने का काम जो होता है वो हमारा कहीं ना कहीं सेल मेम्ब्रेन ही कर रहा होता है। क्या करता है? सेल मेम्ब्रेन कर रहा होता है। यानी जब हम दौड़ेंगे, बाकी काम करते हैं, जब कभी कभी दौड़ रहे हो, उसान बोल्ट को देखे हो ना, ठीक, तो वो दौड़ रहा है तो उसके जो सेल्स हैं, सेल मेम्ब्रेन यानी सेल के जो स्ट्रक्चर्स और इंटरनल स्ट्रक्चर्स हैं, उसको कंप्लीट करने के लिए, उसको सही तरीके से रोके रहने के लिए जो हमारे पास हमारा Plasma Membrane है वो काफ़ी मजबूती से बंधा होता है। सेल टू सेल कनेक्शंस होते हैं, उसके वजह से एक सेल पे प्रेशर पड़ता है तो दूसरा से सपोर्ट करता है, नहीं तो भैया पैर पे आप इसको दौड़ रहे हो, अब लग रहा है धक्का लग रहा है, वो फट जाए, ठीक, वहाँ पे वो सेल ही मर गया तो ऐसा प्रॉब्लम हो जाएगी, ढेर सारे सेल, सेल मर जाएंगे तो आप जिंदा कैसे रहेंगे, आपका वो ऑर्गन डिस्चार्ज हो सकता है। तो वहाँ पे एक दूसरे से कनेक्शंस होते हैं, कभी भी एक एक पे विपत्ति आती है, एक पे भार ज़्यादा पड़ता है तो दूसरा सेल उसको पार्टिसिपेट, मतलब दूसरे सेल का जो सेल मेम्ब्रेन है वो उसको सपोर्ट करता है। ठीक, अब बात करते हैं यहाँ पे हिस्ट्री के बारे में कि आखिरकार भैया हिस्ट्री के बारे में क्या-क्या जानकारी आप दे सकते हो। तो हिस्ट्री के बारे में आप जानकारी ले जाना, क्या हिस्ट्री के बारे में जानकारी ले जाना। यहाँ पे सबसे पहले की बात करें, सबसे पहले देखने की बात आती है तो वो कार्ल डब्ल्यू नेगली आते हैं, इसको नॉगली भी बोलते हैं हम लोग। नेगली ने स्पेशली 1817 से लेकर अठारह सौ इक्यानवे ईस्वी तक जीवित, मतलब जीवित रहे हैं। इन्होंने सेल मेम्ब्रेन को क्या बोला था, ये सेल मेम्ब्रेन को बोले थे भैया ये सेमी परमिएबल है और ये रिस्पॉन्सिबल होता है सेल में होने वाले जितने भी ऑस्मोटिक एक्टिविटी हैं उनके लिए। तो आप याद रखिएगा अकॉर्डिंग टू नेगली, क्या अकॉर्डिंग टू नेगली के बारे में हम यही बता सकते हैं कि जो नेगली साहब थे या नेगली ने स्पेशली क्या बताया कि जो हमारा सेल मेम्ब्रेन होगा वो क्या होगा, वो सेमी परमिएबल होगा और उसके साथ साथ वो रिस्पॉन्सिबल होगा सेल के अंदर होने वाले ऑस्मोटिक एक्टिविटी का, ठीक। एंड अदर जो रिलेटेड फिनोमिना होते हैं, मतलब इससे जुड़े जितने भी फंक्शंस होते हैं सेल के अंदर, उसको भी वो कहीं ना कहीं कराएगा। कब? हमारे लिविंग सेल के अंदर, मरा हुआ नहीं, ध्यान देना, मरे हुए सेल के अंदर ये कोई भी फंक्शन होने वाले नहीं है, ये केवल केवल लिविंग सेल के अंदर ये फंक्शन देखने के लिए मिल जाएगा। अब देखो, अब बोल रहा है बिफोर, मतलब बिफोर Eighteen eighty twenty sorry 1855 यानी 1855 से पहले, क्या 1855 से पहले जो हमारे पास टर्म यूज होता था प्लाज्मा मेम्ब्रेन के लिए वो जोलेन था। क्या था? जोलेन मेम्ब्रेन था। तो कभी आपसे पूछा जाए भैया कि जोलेन मेम्ब्रेन क्या है, तो आप एक लाइन याद रखेंगे कि जो हमारे जोलेन मेम्ब्रेन था वो 1855 से पहले यूज होता था प्लाज्मा मेम्ब्रेन के जगह, यानी 1855 के बाद जोलेन मेम्ब्रेन को प्लाज्मा मेम्ब्रेन ने रिप्लेस कर दिया कि भागी तुम जाओ, तुम्हारा यहाँ पे कोई काम हो नहीं है। ठीक, तो इसको आईएमपी करके नोट कर लेना, कभी मैडम जी से पूछना बड़ा मजा आएगा। नहीं, ये नहीं, टीचर की बेइज्जती नहीं हो सकती भाई साहब, तो ये नहीं, आप जानते रहना कभी अपने नॉलेज के लिए, कभी आए पेपर में तो आप एमसीक्यू के लिए जोलन मेम्ब्रेन आ गया तो आपको पता होना चाहिए उसके पहले इसको बनाया गया था, ये टर्म यूज था। लेकिन बोल रहा है कि टर्म प्लाज्मा मेम्ब्रेन जो है वाज यूज इन 1855 में इसको यूज किया गया और डिस्क्राइब किया गया क्या कि जो हमारे पास प्लाज्मा मेम्ब्रेन होता है वो पतली सी फिल्म प्रोटेक्टिव लेयर्स होती है। क्या होती है? पतली सी प्रोटेक्टिव लेयर्स होती है और ये फॉर्मेट होती है, यानी बनी होती है किससे? हमारे जितने भी इंजर्ड सेल्स होते हैं, क्या इंजर्ड सेल से निकला हुआ जो प्रोटीन्स होता है, यानी हमारे मरे हुए जो सेल्स होते हैं या घायल सेल्स होते हैं, घायल इंजर्ड मतलब घायल बोल सकते हो, जो घायल सेल्स होता है, घायल सेल से जो प्रोटीन का सिक्रेशन होता है वो साइटोप्लाज्म में जा मिलता है और साइटोप्लाज्म जब हमारे क्या, जब हमारे सेल सूप के साथ वाटर के साथ कनेक्ट होता है तब हमारे क्या मिलेंगे, साइट, और ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन का फॉर्मेशन होगा। यानी कह सकते हो कि यहां से कि हमारे पास क्या होगा, इंजर्ड, इंजर्ड सेल होगा, ये क्या देगा, ये स्पेशली प्रोटीन देगा। क्या देगा स्टूडेंट, ये हमारा प्रोटीन देगा और क्या निकलेगा, प्लस यहाँ पे सेल सूप की बात कर ले और प्लस क्या निकलेगा, वहां से वाटर यानी एच टू ओ निकल जाएगा। ठीक, अब इनसे क्या बनेगा, इनसे बनेगा हमारा प्लाज्मा मेम्ब्रेन। ठीक, यानी हम प्लाज्मा में किससे बनेगा, स्पेशली इंजर्ड सेल से निकलने वाले प्रोटीन, सेल सूप और हमारे पास यहाँ पे वाटर। ठीक, ये ध्यान रखना, ये कहाँ बनेंगे, ये कहाँ मिलेंगे, अपने साइटोप्लाज्म मिलेंगे और बाहर की ओर वो एक मोटी सी लेयर बनाते जाते हैं सेल, मतलब प्लाज्मा जो बनता है, प्लाज्मा मेम्ब्रेन जो बनता है वो साइटोप्लाज्म के आउटर लेयर पे ही धीरे धीरे बाहर की ओर निकलते जाते हैं और एक मोटी सी कठोर लेयर बनती जाती है। जैसे आपने देखा होगा, आपको जस्ट लाइक एग्जांपल, आपको जब चोट लगता है तो पानी की तरफ बहता है कुछ पीले कलर का, ठीक, जैसे हमने उसको सीरम बोलते हैं, ठीक, तो वो बाहर की ओर निकल रहा है, प्रोथ्रोम्बिन फाइब्रिनोजन निकल रहा है वहां से प्रोटीन्स के फॉर्म में, ठीक। अब वहां पे क्या निकल रहा है, अब हमारा कैल्शियम आया, कैल्शियम आयन आता है, उसको वहां थक्का जमा देता है। पहले वो लिक्विड होता है लेकिन बाद में वो कठोर हो जाता है, पपड़ी जम जाती है। जस्ट लाइक वैसे ही ये पहले लिक्विड टाइप में, लिक्विड फॉर पार्ट्स में रहते हैं, लेकिन धीरे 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 कैसे कैसे वो कठोर होते जाते हैं। ये लाइन आप याद रखेंगे, ओके।
अब बात करें अगले फॉर्म की, यहाँ पे हमारे पास काम खत्म, यानी हम लोगों ने प्लाज्मा मेम्ब्रेन को सही तरीके से देख लिया कि प्लाज्मा मेम्ब्रेन क्या था, कैसा स्ट्रक्चर था, हमने उसको डील किया अभी। अब हमारे बारे में आता है, मतलब इसके बारे में क्या हम लोग यहाँ से देखेंगे ultra structures of plasma membrane, यानी प्लाज्मा मेम्ब्रेन को सही तरीके से समझने के लिए हमको कौन-कौन सा स्ट्रक्चर समझना चाहिए, या फिर पहले प्राचीन काल में क्या-क्या स्ट्रक्चर्स है, या फिर कौन-कौन से स्ट्रक्चर्स होते हैं प्लाज्मा मेम्ब्रेन के, उनको ध्यान देना चाहिए। तो भैया पहला जो हमारे पास मेम्ब्रेन आता है वो क्या है, यहाँ बोल रहा है symmetrical molecular structures of plasma membrane, यानी यहाँ पे सिमेट्रिकल मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर देखने हैं कि क्या होते हैं, ठीक, इनके बारे में। तो क्या बोल रहा है पहला, यहाँ पहला पार्ट देखो, कह रहा है plasma membrane is the tripartite structures, मतलब तीन लेयर का एक स्ट्रक्चर्स होगा जो बना होता है, तीन लेयर से बना होगा, और इनकी जो थिकनेस टोटल होगी वो यहाँ पे 75, कितना स्टूडेंट यहाँ पे कह सकते हो कि 75 एंगस्ट्राम होगी। जितने पीपीटी वाले बच्चे होंगे, पीडीएफ वाले, वो बना लेंगे यहाँ पे कि यहाँ पे 75 एंगस्ट्राम। देखो ऊपर सुनना छूट गया है टाइपिंग में, यहाँ पे है वहां पे छूट गया। तो अब देखो ये जो तीन लेयर है कौन कौन बोल रहा है, इसमें जो दो लेयर होगा वो कैसा होगा, वो डाई इलेक्ट्रॉनिक लेयर होंगे। तो भैया याद रखना कैसा होगा, जो दो लेयर होंगे डाई इलेक्ट्रॉनिक लेयर होंगे, और जो इनकी थिकनेस होगी कैसे होगी, वो 25 एंगस्ट्राम होगी। तो ध्यान देना, ठीक, कैसा होगा, दो लेयर यानी ऊपर एक लेयर ऐसा मोटा सा पाया जाएगा, ठीक, एक लेयर नीचे पाया जा रहा है, इसकी जो थिकनेस है, इसकी जो थिकनेस है ये भी 25 एंगस्ट्राम की होगी, और ये भी क्या होगी 25, ठीक, ये भी क्या होगी, ये भी आपको 25 एंगस्ट्राम की मिल जाएगी, यानी दोनों 25 एंगस्ट्राम के होंगे, वो भी और ये भी, दोनों लेयर। अब बात कर रहा है नीचे, बस इंक्लूडिंग होगा इसी में क्या, मिडिल डाई इलेक्ट्रॉनिक लेयर, कैसा, बीच में भी डाई इलेक्ट्रॉनिक लेयर होगा, ठीक। इसका क्या होगा स्टूडेंट्स, ये आपके ये भी 25 थिकनेस के साथ आएगा, मतलब यहाँ पे कह सकते हो कि बीच में एक स्ट्रक्चर आएगा, ये भी 25 एंगस्ट्राम का ही बना होगा, यानी ये तीनों लेयर मिलके क्या बनाएंगे, ए से, मतलब सिमेट्रिकल मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर बनाएंगे। यहाँ पे जितने भी मॉलिक्यूल्स होंगे वो सिमेट्रिकल कंडीशंस में होंगे, यानी कह सकते हो कि वो यहाँ पे सैचुरेटेड स्ट्रक्चर्स को रिप्रेजेंट करेंगे। ओके, अब बात करते हैं अगला, यहाँ पे जो मिडिल लेयर होता है, क्या मिडिल लेयर होता है, वो ट्राई मॉलिक्यूलर लेयर होता है। कैसा होता है, जो मिडिल लेयर यानी बीच वाला जो लेयर है वो कैसा होगा, वो ऊपर नीचे तो सेम है, ठीक, लेकिन बीच वाला कैसा है, वो ट्राई मॉलिक्यूलर लेयर दिखाता है, यानी लिपिड जो होते हैं, यानी लिपिड होगा, लिपिड क्या करेगा, नॉन पोलर स्ट्रक्चर दिखाएगा। नॉन पोलर में क्या हो जाएगा, हाइड्रोफोबिक लेयर, कैसा, हाइड्रोफोबिक दिखाएगा। और दूसरा स्पेशली क्या दिखाएगा, यहाँ पे हमारे पास बोल रहा है कि पोलर हाइड्रोफिलिक ग्रुप, ठीक, यानी दो पार्ट्स यहां पे हमको दिख जाएंगे, कौन कौन, लिपिड दिख जाएगा, क्या दिख जाएगा, लिपिड दिख जाएगा, और वहां पे लिपिड के मतलब फास्फोलिपिड मिलेगा पोलर कंडीशन में, ठीक, तो सॉरी नॉन पोलर और पोलर कंडीशन में। तो भैया नॉन पोलर बोल रहा है पहली बात कि यहां पे हमको छोटे छोटे क्या मिलेंगे, स्ट्रक्चर्स मिलेंगे। कितने? तीन टाइप्स के। अब पहला क्या बोल रहा है यहाँ पे कि दोनों लेयर, एक तो ये मिल गया, दूसरा ये मिल गया, दो लेयर मिले, लेकिन एक साथ सुन लो क्या कह रहा है, कह रहा है कि hydrophilic polar groups covered by protein layer. मतलब भैया कि हमारे पास यदि यहाँ पे हाइड्रोफिलिक लेयर होगा, मतलब ये जो मॉलिक्यूल्स होगा वो हाइड्रोफिलिक होगा, तो इसके ऊपर एक कवर पाया जाएगा। ये जो कवर होगा वो किसका होगा? हमारे पास प्रोटीन का होगा। तो हुआ ना दो तीन लेयर, हुआ ना ट्राई मॉलिक्यूलर लेयर, किसका किसका, एक इसका, एक इसका, एक प्रोटीन लेयर, तीन मॉलिक्यूल से बना होता है कौन? हमारा मिडिल लेयर, याद रहेगा, ठीक। अब ध्यान देना और कैसे जुड़ा होता है ये 25, मतलब ये जो इनकी थिकनेस होती है वो 20 से लेकर 25 एंगस्ट्राम की थिकनेस यहाँ पे देखने मिलती है। The protein chain line it right angle the lipid, यानी जो लिपिड होगा, लिपिड से जो प्रोटीन होता है वो समकोण पे, कैसे स्टूडेंट, वो इस एंगल पे जुड़ा होता है, यानी प्रोटीन से यहाँ पे, सॉरी यहाँ पे हमारा लिपिड होगा तो प्रोटीन हमारा सीधे ठीक उसके ऊपर जुड़ा होता है, यानी राइट एंगल में जुड़ा होगा। ये बातें तो क्लियर हो गई होंगी, किसी को कोई डाउट्स नहीं होना चाहिए, बेसिक चीजें बता रहा हूं, ठीक, आपको सिमेट्रिकल मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर्स के फॉर्म में, ठीक। दूसरा हमारे पास आता है स्टूडेंट एसिमेट्रिकल, क्या यहां पे हम डील करेंगे एसिमेट्रिकल मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर्स, किसके? Plasma Membrane का। क्या? Plasma Membrane का। तो पहली बात देखते हैं भैया कि ये बोल रहा है कि आल्सो ये भी कैसा होगा, ये, ये भी तीन लेयर का होगा। कैसा होगा स्टूडेंट? ये भी तीन लेयर का होगा। बोल रहा है थिक इनर डाई इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट्स, यानी हमारे पास थिक यानी थोड़ा सा मोटा होगा, ठीक, इनर और डाई इलेक्ट्रॉनिक कंपोनेंट्स किसके बीच में थोड़ा मोटा होगा, ठीक, ये 30 से थर्ट, मतलब 30 से लेकर 40 एंगस्ट्राम के बीच लेयर होगा। कौन वाला? इनर वाला। मतलब समझना कि अंदर एक, अंदर सबसे पहले अंदर वाली बात कर रहा है, यानी यहाँ पे हमारे पास क्या होगा, एक लेयर होगा, ठीक। ये कितने लेयर का पाया जाएगा, ये यहाँ पे बोल रहा है थर्टी, 35 से लेकर 40 एंगस्ट्राम, यही बोल रहा है। अब उसके बाद आगे कह रहा है नैरो आउटर, यानी बाहर की ओर एक कंपोनेंट्स पाया जाएगा। क्या होगा? बाहर की ओर कंपोनेंट्स होगा डाइइलेक्ट्रॉनिक का, उसका थिकनेस कितना होगा, यानी यहाँ पे एक हमारे पास मेम्ब्रेन ये एक स्ट्रक्चर्स होगा, ये 25 एंगस्ट्राम दिखाएगा। कितना दिखाएगा? 25 एंगस्ट्राम दिखाएगा। एंड सेंटर पार्ट, यानी सेंटर पार्ट डाइइलेक्ट्रॉनिक लेयर होगा, ये बाईमॉलिक्यूलर लेयर होता है लिपिड का। किसका? लिपिड का बाईमॉलिक्यूलर, यानी इसके बीच में क्या होगा, एक पार्ट होगा, ठीक, यानी इसके बीच में क्या होगा स्टूडेंट्स, इसके बीच में हमारा एक पार्ट पाया जाएगा, ऐसे कह सकते हो। यहाँ पे हमारे पास एक लेयर मिलेगा, ठीक। ये जो लेयर होगा किसका होगा, बाई, आ, आ, कैसा होगा, इसको मिटा दे थोड़ा सा, आपको ठीक से बना के बता रहा हूं, ठीक, थोड़ा सा आप इसको इसको ऐसे कर लो, ठीक, तब भी दिखेंगे। आ जाओ, यहाँ कह रहा है कि हमारे पास, पहले तो ये देख लो, पहले बोल रहा है ये लेयर मिलेगा, ये लेयर है, नीचे वाला लेयर होगा वो कितना होगा, वो हमारे पास थर्टी से बोल रहा थर्टी फाइव से लेकर फोर्टी एंगस्ट्राम। बात पक्की, इतनी समझ में आई। दूसरी बात क्या कह रहा है, कह रहा है कि यहाँ पे बोलो, देखो बोल रहा है ना नैरो आउटर, यानी ऊपर की ओर, क्या स्टूडेंट ऊपर की ओर, यहाँ बोल रहा है ऊपर की ओर जो हमारा थिकनेस होगा कितना होगा, 25 एंगस्ट्राम का होगा। ये कैसे होगा, ये भी डाई इलेक्ट्रॉनिक होगा, ये भी डाई इलेक्ट्रॉनिक होगा। बात पक्के पक्के, ठीक, यही बोल रहा ना, बात पक्के पक्के। यहां से इसको थोड़ा सा और क्लियर नहीं हो रहा है, पिक्चर्स क्लियर करते हैं पहले, ठीक। ये हमारे पास 35 से लेकर 40 एंगस्ट्राम, ठीक, और यहाँ पे एक लेयर पाया जा रहा है, ये हमारे पास ये बोल रहा है 25 एंगस्ट्राम, ठीक। और क्या बोल रहा है यहाँ पे देखो, बोल रहा है कि central diatom di electronic layer, यानी सेंटर में डाई इलेक्ट्रॉनिक लेयर होगा लेकिन लिपिड का बाई लेयर होगा। मतलब इसके बीच में, ध्यान देना, किसके बीच में, इसके बीच में यहाँ पे दो लेयर होगा। कैसा होगा, यहाँ पे पतले पतले दो लेयर होंगे, ठीक, कितने होंगे, पतले पतले दो लेयर होंगे, और एक जो लेयर होगा वो थर्टी थर्टी, ये दोनों लेयर मिला के थर्टी एंगस्ट्राम के होंगे। मतलब यहाँ पे फिफ्टीन फिफ्टीन एंगस्ट्राम के दोनों लेयर देखने को मिलेंगे। तो भैया बात तो क्लियर है यहाँ पे, ठीक, एक लेयर ये मिला, दूसरा लेयर ये मिला, तीसरा लेयर ये मिला, लेकिन ये एसिमेट्रिक कैसे है, एसिमेट्रिकल फॉर्म में कैसे है, इसकी आंसर तो पहले आप हमसे ले जाओ, ठीक। एसिमेट्रिकल मतलब ये है स्टूडेंट्स कि इसमें जो तीनों लेयर हैं, आप तीनों लेयर को देखो ध्यान से, ये लेयर देखो, ये कुछ अलग थिकनेस के साथ आ रहा है, ये लेयर कुछ अलग थिकनेस के साथ है, ऊपर वाला लेयर कुछ अलग थिकनेस के साथ है, यानी तीनों लेयर कैसे हैं, अलग अलग थिकनेस के साथ आ रहे हैं, इसीलिए इसको एसिमेट्रिकल कंडीशंस के रूप में हम लोग जान रहे हैं। कैसे, एसिमेट्रिकल कंडीशन के रूप में इसको जान रहे हैं, ठीक। लेकिन इसके पहले वाले पिक्चर में हमने क्या देखा था, इसके पहले वाले में क्या था, जो तीनों लेयर थे कैसे थे, सिमेट्रिकल में क्या था, सिमेट्रिकल मॉलिक्यूलर स्ट्रक्चर में क्या है कि तीनों जो स्ट्रक्चर्स हैं वो एक जैसे हैं, उनकी थिकनेस कैसी थी, एक जैसी थी। बात क्लियर होगी, ठीक। इसमें क्या देखना है और स्टूडेंट्स, यहां कहता है, कहता है कि डिफरेंट टाइप ऑफ सेल, यानी जो अलग-अलग टाइप्स के सेल्स होंगे उनमें जो थिकनेस होगी प्लाज्मा मेम्ब्रेन की वो वेरियस हो सकती है, यानी अलग-अलग सेल में डिफरेंट डिफरेंट टाइप्स के कोशिकाओं में अलग-अलग टाइप्स के प्लाज्मा मेम्ब्रेन देखे जा सकते हैं, डिफरेंट करता है उनके स्ट्रक्चर्स पे। हम लोग कुछ अभी देखेंगे, जैसे एग्जाम्पल, फॉर एग्जाम्पल भी दे रखा है मैंने, एग्जाम्पल देखो, कह रहा है यहाँ पे कि रेड ब्लड कॉर्पस जो होते हैं, क्या हमारी जो लाल रुधिर कणिकाएं होती हैं जिसको आरबीसी कहते हो, क्या कहते हो इसको, जिसको आरबीसी कहते हो, ठीक। आरबीसी के अंदर, किसके अंदर, रैबिट का आरबीसी, हमारा नहीं, एक खरगोश का जो आरबीसी होता है उसकी बात कर रहा है, उसका जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन होता है भैया वो कितना होता है, वो 215 एंगस्ट्राम का होता है। कितना होता है, 215 एंगस्ट्राम की थिकनेस के साथ आती है, मतलब काफी थिक होती है, 215 एंगस्ट्राम थिक है। कहाँ ये बोल रहा है कि हमारे पास कितना पाया जाएगा, लगभग लगभग आप जो दिख रहा है कुल मिला जुला कितना एंगस्ट्राम होगा, केवल 90 से 95 एंगस्ट्राम होगा। यानी बोल रहा है कि 90 से 95 एंगस्ट्राम दिख रहा है, लेकिन यहाँ पे हमारा जो रैबिट है उसका जो आरबीसी है उसमें 215 एंगस्ट्राम की थिकनेस मिल रही है। और उसके साथ साथ जो हमारा एस्टेंटाइनल एपिथेलियल सेल्स होते हैं, क्या हमारी जो एस्टेंटाइनल मतलब हमारी आंत की जो कोशिका, मतलब हमारी जो आंत एस्टेंटाइन है उसकी जो एपिथेलियल सेल्स होते हैं उसकी जो थिकनेस होती है वन फाइव से लेकर वन टेन तक होती है, यानी वन फाइव एंगस्ट्राम उनकी थिकनेस होती है। तो भैया ये याद रखना, ये एमसीक्यू के लिए भी इंपॉर्टेंट है और आपके आईएमपी तो पहले से ऐसे है, कभी कोई पूछेगा कि सबसे अधिक जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन होता है वो किसके बॉडी में होती है या किसके सेल में पाया जाता है, तो आपको रैबिट याद आना चाहिए, खरगोश आपको याद होना चाहिए, सॉरी हाँ खरगोश याद रखना, कोई दिक्कत नहीं, लिख लो इसको, नोट कर लो। मिलॉर्ड सेक्शन <laughs> आईपीसी इंडिया के आईपीसी धारा, ठीक, क्लास नंबर थ्री के तहत आपको नोट कराया जाता है कि रैबिट के अंदर पाए जाने वाला जो आरबीसी होता है उसका जो रेड ब्लड कार्पस होते हैं उसके प्लाज्मा मेम्ब्रेन की थिकनेस जो होती है वो आपकी 215 एंगस्ट्रॉम होती है। ठीक, आपने मिलॉर्ड उसको नोट कर लिए होंगे। आप चलते हैं यहाँ पे कहता है कि very small pore measuring about ten angstrom, कि मतलब जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन होता है उसमें एक पोर यानी छोटे-छोटे पोर होते हैं, टेन एंगस्ट्रॉम के पोर दिखने मिलते हैं डायमीटर के बेसिस पे, किसके डायमीटर के बेसिस पे, स्मॉल देन, क्या है, smaller than pole pores of the यहाँ पे ऑफ न्यूक्लियर मेम्ब्रेन। मतलब इसका क्या है कि ये जो न्यूक्लियर मेम्ब्रेन के अंदर जो न्यूक्लियर पोर्स होते हैं, जैसे हमारे पास क्या होगा, ये बोल रहा है ये सेल है, इसके अंदर ये न्यूक्लियस है, इसका जो मेम्ब्रेन होता है ये थोड़ा बड़ा होता है, लेकिन इसका जो मेम्ब्रेन होता है वो छोटा होता है। यानी ये जब भी होगा, क्या हमारे पास मान लेते हैं न्यूक्लियस मेम्ब्रेन कैसा है, ठीक, इनको ऐसे मानो कि हमारे पास जो न्यूक्लियर पोर है, ठीक, वो एक्स होगा, और जो हमारा प्लाज्मा मेम्ब्रेन पोर होता है, क्या प्लाज्मा मेम्ब्रेन जो पोर होता है वो हर समय ये कितना होता है, टेन होता है, कितना होता है स्टूडेंट, ये आपका टेन होता है, कितना दस होगा, लेकिन हर समय ये जो ये वाला होगा वो क्या होगा, बड़ा होगा। ठीक, आप इसको याद रखिएगा।
अब यहाँ पे हमारे पास आता तीसरा, यानी हम तीसरे फॉर्म में चलेंगे। तीसरा मॉडल हमारे पास क्या था, हम इसको डेविसन मॉडल बोलते हैं। ये 1924 में दिखाया गया था। कौन सा? डेविसन मॉडल दिखाया गया था। तो डेनिली एंड डेविसन मॉडल जो है वो क्या कहता है, इसको लैमिला मॉडल ऑफ या सैंडविच मॉडल भी कहते हैं लोग। क्या? सैंडविच मॉडल भी कहते हैं। तो यहाँ पे हम लैमिला देखते हैं भैया, lamella model of plasma membrane क्या कहता है और इसको सही तरीके से हमको कैसे देखना चाहिए और हम किस नजरिए से इसको देखते हैं, ये भी हमको ध्यान होना चाहिए। प्यास लग रही है, बल्ब पहले हम इसको खत्म कर लेते हैं। ठीक, बोल रहा है suggest, suggested that the plasma membrane, ठीक, हमारे पास जो Plasma Membrane को लिए सजेस्ट किया गया था वो बताया गया था कि ये टू लेयर से बने होते हैं। कैसे होते हैं स्टूडेंट? ये टू लेयर के बने होते हैं। एक लेयर जो होता है वो लिपिड मॉलिक्यूल्स के कैसे होते हैं, ये टू, सॉरी ये टू लेयर्स के बने होते हैं। इनमें लिपिड मॉलिक्यूल्स अरेंज होता है रेडियल फॉर्म में। कैसे? रेडियल फॉर्म में। और जो ये रेडियल फॉर्म होते हैं ये हाइड्रोफोबिक हाइड्रोकार्बन जो होते हैं उनसे वो चैन से जुड़े होते हैं। यानी ये कह सकते हो सिंपल भाषा में हम लोग हिंदी में समझना चाहें तो ये कह सकते हैं हम लोग कि आखिरकार ये सुझाव दिया गया था, डिविंसन द्वारा ये सुझाव दिया गया था कि जो Plasma Membrane होता है उसमें जो लिपिड के मॉलिक्यूल्स होते हैं वो दो लेयर में दिखाई देंगे। कैसे दिखाई देते हैं? दो लेयर में दिखाई देते हैं जो एक दूसरे की ओर, ध्यान देना कैसे, सॉरी, जो एक दूसरे की ओर आपस में हाइड्रोफोबिक हाइड्रोकार्बन श्रृंखला के साथ रेडियल कंडीशंस में व्यवस्थित होते हैं। यानी दो लेयर होगा, एक लेयर ऊपर होगा, एक लेयर नीचे होगा, दोनों किसके बने होंगे? लिपिड के बने होंगे। दोनों किसके बने होंगे? लिपिड के बने होंगे। लेकिन ये दोनों आपस में कैसे, बोल रहा है कि आपस में व्यवस्थित होते हैं रेडियल फॉर्म में। कैसे? रेडियल फॉर्म में व्यवस्थित होते हैं। और जो उनकी व्यवस्था होती है इनको व्यवस्थित करने के लिए हाइड्रोफोबिक हाइड्रोकार्बन यूज होते हैं। क्या होते हैं? हाइड्रोफोबिक हाइड्रोकार्बन की जो चेन्स होती हैं वो यूज होती हैं। ठीक, ये लाइन आप याद रखेंगे। एंड उसके साथ क्या बोल रहा है? एंड पोलर ग्रुप, क्या बोल रहा है? और यहां पे देखो कह रहा ना कि पोलर ग्रुप अरेंज, जो हमारे पोलर ग्रुप होते हैं वो आउट ऑर्डली यानी बाहर की ओर, इन मतलब बाहर की ओर और अंदर की ओर, थ्रू आउट द यहाँ पे entire double layer of lipid molecules. और स्पेशली यहाँ पे क्या बोलने चाह रहे हैं ये कि जितने भी पोलर ग्रुप्स होते हैं वो लिपिड मॉलिक्यूल्स की दोहरी जो परत होती है बाहर और अंदर दोनों ओर ये व्यवस्थित होते हैं। ठीक, ध्यान देना, हाइड्रोफोबिक जो होगा वो अंदर की ओर पाया जाएगा हाइड्रोकार्बन चेन के साथ, और लेकिन जो पोलर ग्रुप होगा वो अंदर मतलब यहां भी पाया जाएगा और यहां भी पाया जाएगा। ठीक, ये लाइन आप याद रखें डबल लेयर के फॉर्म में। अब इसके साथ एक, एक और बातें आती है यहाँ पे, बोलता है the polar end of the lipid molecules. ठीक, हमारे पास क्या देखने को मिल रहा है? हमारे पास यही मिल रहा है कि हमारे जो पोलर मॉलिक्यूल्स होते हैं यानी लिपिड, सॉरी लिपिड मॉलिक्यूल्स होते हैं, लिपिड के जो अणु होते हैं उनकी जो पोलर यानी पोलर यानी ध्रुवीय सिरा होता है वो कैसा होता है? वो गोलाकार यानी ग्लोबुलर प्रोटीन से जुड़ा होता है। यहाँ बोला ना ग्लोबुलर प्रोटीन मॉलिक्यूल्स, यानी ग्लोबुलर प्रोटीन मॉलिक्यूल्स कैसे होते हैं, वो आपस में जुड़े होते हैं। तो ध्यान दीजिएगा कि जो लिपिड का, क्या लिपिड का जो पोलर एंड होता है वो ग्लोबुलर प्रोटीन से कैसा जुड़ा होता है, मोनोन्यूक्लियर फॉर्म में, यानी एक आणविक परत में, यानी किसका एक सिंगल सा लेयर होगा, डबल लेयर नहीं होगा। कैसा होगा, एक सिंगल सा लेयर होगा। याद रहेगा, कोई डाउट फिर से देख लो। कहता है कि जो लिपिड मॉलिक्यूल्स होंगे उनका जो एंड पोजीशंस होता है, पोलर एंड होता है, वो सिंगल लेयर में कैसा, मोनोमोलिकुलर लेयर, क्या बोल रहा है, मोनोमोलिकुलर लेयर के फॉर्म में पोलर, क्या बोल रहा है, monomolecular layer of polar globular proteins molecules, ठीक। तो मतलब सिंगल लेयर के फॉर्म में लिपिड का पोलर भाग हमारे पास जो ग्लोबुलर प्रोटीन्स हैं उनसे वो जुड़ा होगा, ठीक। ये बात क्लियर हो गई। नेक्स्ट आते हैं, बोरा इंटायर स्ट्रक्चर्स की बात करें, क्या करें, इस प्रकार पूरी संरचना में हम ये देखते हैं कि प्रोटीन की दो परत, क्या प्रोटीन की दो सिंगल परत के बीच हमारे लिपिड के दो परत होते हैं। ये लाइन आप याद रखिएगा। बोल रहा है यहाँ पे कि double layer of lipid molecules sandwich vitamin, क्या sandwiched vitamin two continuous layer of proteins, मतलब एक लेयर यहाँ पे प्रोटीन्स का होगा, क्या होगा, एक लेयर प्रोटीन्स का होगा, एक लेयर यहाँ पे भी प्रोटीन्स का होगा, ये किसका है, पी का है, ये पी का है। इसके बीच यहाँ पे एक लिपिड का लेयर होगा, एक लिपिड का लेयर होगा। कैसा होगा, ये दोनों किसके लेयर होंगे, लिपिड के लेयर होंगे। जैसे हमारा सैंडविच बनता है वैसे ही ये सैंडविच लाइक स्ट्रक्चर्स हैं, इसीलिए जो डेविसन मॉडल है इसको हम लोग सैंडविच मॉडल के नाम से भी जानते हैं। कभी आपसे पूछा जाए कि भैया सैंडविच मॉडल क्या है, तो आपको पता होना चाहिए कि डेविसन का मॉडल सैंडविच मॉडल के रूप में बताया गया था। हाँ, पर्टिकुलर यहाँ पे कोई भी थिकनेस के बारे में बातचीत नहीं की गई थी अभी तक, ठीक। अब हम लोग इसको देख लेते हैं। यहाँ पे जो स्ट्रक्चर्स आपको दिखाई दे रहा होगा, ठीक, वो सही तरीके दिखाई नहीं दे रहा होगा, बट हम कोशिश कर रहे हैं कि आपको स्ट्रक्चर्स दिख जाए। यहाँ पे पहले स्ट्रक्चर्स की फॉर्म की बात करते हैं, हम ब्लैक ब्लैक दिखेंगे, कोई दिक्कत नहीं, आप पहले समझ जाओ कि हम कहना क्या चाह रहे हैं, ठीक। ये जो स्ट्रक्चर्स हैं ये रिसेंटली आज हमारा फ्लूइड मोज़ेक मॉडल है, लेकिन ये हमारे डेविसन मॉडल है, इसके बारे में बताएं तो देखो ये क्या था, ये ऊपर हमारा ग्लोबुलर प्रोटीन था और नीचे भी हमारा क्या था, ग्लोबुलर प्रोटीन था, ठीक। ऊपर भी प्रोटीन, नीचे भी प्रोटीन, और एक लेयर यहाँ पे, एक लेयर यहाँ पे और एक लेयर यहाँ पे। ये दोनों लेयर किसके थे, ये जो दोनों लेयर, यानी ये फर्स्ट लेयर और ये सेकेंड लेयर, ये जो दोनों लेयर थे वो लिपिड के थे। तो ऊपर जो लेयर थे वो कैसे थे, हाइड्रोफिलिक जोन था, हाइड्रोफिलिक जोन अटैच था प्रोटीन लेयर से, ठीक। और यहाँ पे हाइड्रोफोबिक जो जोन था, क्या था, हाइड्रोफोबिक जोन था, वो अंदर की ओर पाया जाता था, जो दिखाई दे रहा है, ठीक। रिसेंटली आप यही मॉडल स्क्रीनशॉट करके बना सकते हैं, ठीक। इसी को बोलते हैं सैंडविच मॉडल, ठीक। और यहाँ पे कोई भी ध्यान देना, यहाँ पे किसी भी तरह का कोई भी एंगस्ट्रॉम या फिर मोटाई के बारे में जानकारी नहीं दिया गया था हमको कि इसकी जानकारी, मतलब ये इतने एंगस्ट्रॉम की इसकी मोटाई होती है, यानी इतने एंगस्ट्रॉम की इसकी थिकनेस होगी। ये लाइन आप याद रखिएगा। हमने लाइट को मैनेज कर लिया। अब बात करते हैं स्टूडेंट्स अगले फॉर्म में। अगला फॉर्म हमारे पास क्या आता है, बोलता है the lipid molecules are set of right angle. जो लिपिड मॉलिक्यूल्स होते हैं वो हमारे प्रोटीन्स, यानी प्रोटीन जो होता है वो लिपिड मॉलिक्यूल्स के जस्ट ऊपर होते हैं। क्या होते हैं? जस्ट ऊपर पाए जाते हैं। ये लाइन याद रखना कि लिपिड अणु के सतह पर ही जितने भी प्रोटीन्स होते हैं वो सरफेस पे ऊपर की ओर अरेंज होते हैं। ये लाइन याद रहेगा। एंड स्पेशली क्यों? क्योंकि वो non polar hydrophobic fatty acid से जो उनका टेल होता है वो अटैच होता है। ये लाइन भी आप याद रखेंगे, ठीक। कोई दिक्कत किसी को नहीं है। यहाँ पे हमको एक चीज ध्यान देना होता है, बोलता है यहाँ पे अगले पार्ट में ये देखना, वो तो नॉन इंपॉर्टेंट है, बट अगले पार्ट में हमको देखना है कि the proteins involve, sorry the proteins, हमारा जो प्रोटीन्स होगा, ठीक, वो इन्वॉल्व्ड होगा। कहाँ पे बात कर रहा है, ठीक, यहाँ पे थॉट, क्या यहाँ पे थॉट टू बी ग्लोबुलर, यानी कहने का मतलब यहाँ से एक लाइन से ये है कि हमको माना जाता था कि ऐसा क्या हमारा माना जाता था कि जितने भी प्रोटीन्स होते हैं या जो ग्लोबुलर प्रोटीन्स होते हैं वो इस पूरे एक्टिविटी में शामिल होते हैं। क्या होते हैं? शामिल होते थे। इनके अलावा जो हमारे पास लैमेलर सिद्धांत होता था, क्या इनके अलावा जो हमारा लैमेलर सिद्धांत है, क्या लैमेलर थ्योरी था, लैमेलर थ्योरी के अकॉर्डिंग यदि देखा जाए, क्या लैमेलर थ्योरी के सिद्धांत के अकॉर्डिंग यदि देखा जाए, जो हमारे सेल्स की सेल्स होती है यानी कोशिका झिल्ली होती है या सेल मेम्ब्रेन होती है, उसको थोड़ा सा यदि हम फिजिकली बोला ना कि सेल मेम्ब्रेन टू बी, यहाँ पे देखो कह रहा है ना cell membrane to be stable structures with a little functional variability या फिर स्पेशलिटी जो भी आ रहा है उसकी बात कर रहा है कि मतलब यहाँ से कहने का एक शुद्ध लाइन हम देखें कि हम लोग स्ट्रक्चर्स के बेसिस पे देखें या फंक्शंस के बेसिस पे देखें या स्पेशल कैरेक्टर के बेसिस पे देखें, तो यहाँ पे हमारे पास जो फंक्शंस हैं वो काफ़ी अच्छा निकल के आते हैं हमारे सेल से। यानी सेल का जो सेल मेम्ब्रेन होता है वो सेल के ज़्यादातर क्या कहते हैं 90% जो फंक्शंस होते हैं वो सेल मेम्ब्रेन अकेले ही निपटा देता है। यानी सेल में आपके घर का दरवाज़ा ठीक ना हो, बाउंड्री ठीक ना हो, चोर तो आ ही जाएगा, ठीक। अब देखो हम लोगों ने सही तरीके से पूरा एक एक पॉइंट्स देखा, एक एक पॉइंट्स में हमको एक और मेम्ब्रेन स्ट्रक्चर देखने हैं, ठीक। हमारे पास आता है यहाँ पे अगला फॉर्म, लेकिन हम लोग देखेंगे नहीं इसको, इसको क्या बोलते हैं माइकेलर क्या micellar model of plasma membrane, ये भी काफ़ी बड़ा होगा। अभी इसके बाद हमको क्या देखना है, हमको दूसरा पार्ट देखना होगा जिसको बोलते हैं फ्लू, फ्लूइड मोज़ेक मॉडल। तो फ्लूइड मोज़ेक मॉडल और ये जो माइकलेनर मॉडल है, क्या माइक्लेलर, माइक्लेलर जो मॉडल है, इस दोनों मॉडल को हम लोग नेक्स्ट क्लास में डील करते हैं। आज के लिए बस इतना ही, मिलते हैं कल वाले क्लास में लेके इसका सेकंड पार्ट यानी Plasma Membrane का सेकंड पार्ट। तो बने रहिएगा वीडियो के लास्ट तक ताकि हम आपको अगले वीडियो में भी ऐसी तरह से हर एक पॉइंट्स को समझा सकें। जय हिंद।